दोस्तों, क्रिकेट साउथ अफ्रीका यानी कि CSA T20 league की तैयारी जोरों पर है। हाल ही में मुंबई इंडियंस के स्वामित्व वाली फ्रेंचाइजी ने अपने नाम का अनावरण किया है और अब रिपोर्टों के अनुसार भारत के पूर्व कप्तान और स्टार विकेटकीपर बल्लेबाज MS Dhoni आगामी सीजन के लिए सीएसके के स्वामित्व वाली Johannesburg franchise के मेंटर बन सकते हैं। बीसीसीआई द्वारा आयोजित इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल ने आज एक बेंचमार्क स्थापित किया है। इसने सामान्य रूप से भारत में भारतीय खिलाड़ियों और क्रिकेट के विकास में एक बड़ी भूमिका निभाई है और अब कई देश इस मार्ग पर जाना पसंद कर रहे हैं। उसी मार्ग का अनुसरण करते हुए Chennai super kings फ्रेंचाइजी ने भी भारत के बाहर विस्तार किया है। वे अब दक्षिण अफ्रीकी T20 league में निवेश कर रहे हैं और उन्होंने Johannesburg franchise खरीद ली है। हालांकि अभी इस बात की पुष्टि नहीं हुई है कि लीग में टीम का नाम क्या होगा, लेकिन अब खबर आ रही है कि अगर बीसीसीआई से अनुमति मिलती है तो MS Dhoni Johannesburg franchise के मेंटर बन सकते हैं। इससे पहले रिपोर्टों में यह भी दावा किया गया था कि जोहान्सबर्ग सीएसके की तरह पीली जर्सी उतारेंगे और उनकी सीएसके टीम के कोच स्टीफन फ्लेमिंग ही टीम के मुख्य कोच होंगे। हालांकि कई नामों पर विचार किया जा रहा है जो टीम सुपर किंग्स की ब्रांडिंग को आगे बढ़ा सकती है और रिपोर्ट के अनुसार टीम का नाम जोहान्सबर्ग सुपर किंग्स या जॉबबर्ग सुपर किंग्स में रखा जा सकता है। तो आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों इस खबर के बारे में? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर video अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।